ज्यादा दिन नहीं चलने वाली मोदी सरकार, अधीर रंजन की भविष्यवाणी। adhir ranjan chowdhury ने भविष्यवाणी करते हुए कहा है कि 9 जून को बनने वाली एनडीए सरकार ज्यादा दिन नहीं चलने वाली है। adhir ranjan chowdhury ने कहा, सभी सदस्य चाहते हैं कि राहुल गांधी एलओपी बने। कांग्रेस नेता adhir ranjan chowdhury ने एक नई भविष्यवाणी की है। उन्होंने भविष्यवाणी करते हुए कहा है कि 9 जून को बनने वाली एनडीए सरकार ज्यादा दिन नहीं चलने वाली है। चौधरी ने कहा कि चुनावों में कांग्रेस के प्रदर्शन के बाद पार्टी के सभी सदस्य ये चाहते हैं कि राहुल गांधी को विपक्ष का नेता बनाया जाए। सीडब्ल्यूसी की बैठक के बाद adhir ranjan chowdhury ने कहा, सभी सदस्य चाहते हैं कि राहुल गांधी एलओपी बने। सूत्रों के मुताबिक कांग्रेस कार्य समिति ने प्रस्ताव पारित किया कि पार्टी सांसद राहुल गांधी को लोकसभा में विपक्ष का नेता नियुक्त किया जाना चाहिए। राहुल ने यूपी के रायबरेली और केरल के वायनाड से लोकसभा चुनाव जीता है। प्रस्ताव में चुनाव प्रचार की बात करते हुए राहुल गांधी की प्रशंसा की गई। राहुल गांधी को बनाया जाए विपक्ष का नेता कांग्रेस। बैठक में कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी, कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस नेता राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, मनीष तिवारी, डीके शिवकुमार और रेवंत रेड्डी समेत कई नेता शामिल हुए। बैठक में राज्यसभा सांसद प्रमोद तिवारी ने राहुल निडर और साहसी हैं, यही कारण है कि उनको विपक्ष का नेता बनना चाहिए। न केवल adhir ranjan chowdhury और प्रमोद तिवारी ने बल्कि हरियाणा कांग्रेस के सांसद कुमारी शैलजा, केसी वेणुगोपाल, गुरदासपुर से लोकसभा चुनाव जीतने वाले कांग्रेस सांसद सुखजिंदर सिंह रंधावा समेत अन्य कांग्रेस नेताओं का मानना है कि राहुल को विपक्ष का नेता बनाया जाना चाहिए। पीएम को जवाब देने वाला नेता चाहता है देश कांग्रेस। सभी का कहना है कि हमें संसद में एक मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाएंगे। देश को ऐसा चेहरा चाहिए जो पीएम को जवाब दे सके।